कॉआंग्रेस नेता को लेकर सामने आई बहुत बड़ी खबर कॉआंग्रेस पार्टी में मचा हड़कम कॉआंग्रेस महाच्चीव जैराम रमेश ने कहा है कि महेंगाई पर कॉआंग्रेस का हल्ला बोल 22 अगस्त से शुरू होगा और 4 सितंबर को दिल्ली में महंगाई पर रैली होगी उन्होंने बताया कि 22 अगस्त को प्रदेश सर पर 25 अगस्त को जिलास सर पर और 27 अगस्त को ब्लॉक सर पर महंगाई पर हल्ला बोल रैली होगी इसको लेकर वरिष्ठ नेताओं की चर्चा हुई है उन्होंने कहा कि कुछ कौंग्रेस नेता कोरोना से पीडित हैं तो कुछ रिकवर हो रहे हैं। कौंग्रेस अध्यक्ष को भी कोरोना संक्रमण हुआ था। इसको देखते हुए अब महेंगाई पर हला बोल रैली 28 अगस्त की जगह अब 4 सिसंबर को होगी। जैराम रमेश ने कहा कि दिल्ली के रामलीला मैदान में रैली आयो जित होनी है। जिसे राहूल गादी समेथ पार्टी के कई वरिष्ठ नेता संबोधित करेगे। महेंगाई के खिलाफ महेंगाई पर हला बोल रैली की तारिक बदल दी गई है। दिल्ली में कोरोना केसों को देखते हुए किया गया है। इस रैली के जरिये केंद्र सरकार को संदेश दिया जाएगा। जैराम रमेश के अनुसार कॉंग्रेस महेंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ अपनी लड़ाई को आने वाले हफ्तों में और तेज करेगी। कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने बताया कि इस रैली से कॉंग्रेस कमिटिया राज जिला और ब्लॉक स्तर पर महेंगाई पर हल्ला बोल चलो दिल्ली कारिकरम का आयोजन करेगी। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस लोगों में जाग रुकता फैलाती रहेगी। इस खबर के बारे में आप क्या सोस्तियों समझते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए। निउस डैस के से प्रिया